दोस्तों, आपके अपने चैनल Classes4You पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं 10 अप्रैल 2021 के most important current affair question, जो कि आपके आगे आने वाले हर एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। किस कंपनी ने रिलायंस जियो को तीन सर्कल में 800 मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम बेचे? Option A Bharti Airtel, B Vodafone India, T Tata Telecom, D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है option A Bharti Airtel. Bharti Airtel ने रिलायंस जियो को तीन सर्कल में 800 मेगाहर्ट्ज़ में अपने स्पेक्ट्रम बेचे। इसके तहत भारती एयरटेल ने राइट टू यूज हस्ताक्षरित करने के लिए रिलायंस जियो इन्फोकॉम के साथ समझौता किया। अगला क्वेश्चन, चंद्रा नायडू का निधन हुआ है, वह एक प्रसिद्ध क्या थी? Option A cricket commentator, B वैज्ञानिक, सी लेखक, डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है option A cricket commentator. Bharat की पहली महिला क्रिकेटर कमेंटेटर चंद्रा नायडू का निधन हुआ है। वह भारत के पहले टेस्ट कप्तान सी के नायडू की बेटी हैं। चंद्रा नायडू ने C K Naidu a daughter remembers नामक पुस्तक भी लिखी थी। उन्होंने वर्ष 1977 में पहली कमेंट्री राष्ट्रीय चैंपियन मुंबई में एमसीसी के बीच की थी। यहाँ बात क्रिकेट की हुई है तो आइए क्रिकेट के बारे में कुछ जान लेते हैं। BCCI board of control for cricket in India. BCCI का मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरव गांगुली हैं। इसके सचिव अमिताभ चौधरी हैं। पुरुष कोच रवि शास्त्री हैं। महिला कोच तुषार अरोठे हैं। भारतीय क्रिकेट पुरुष कप्तान विराट कोहली हैं। महिला कप्तान मिताली राज हैं, जो कि वनडे इंटरनेशनल के लिए हैं। महिला कप्तान हरमनप्रीत कौर है, जो कि टी ट्वेंटी क्रिकेट मैचों के लिए कप्तान बनाई गई हैं। नेक्स्ट, किस राज्य ने फ्लिपकार्ट को 140 एकड़ भूमि आवंटित की? Option A Rajasthan, B Mizoram, C Haryana, D Gujarat. इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी हरियाणा। हरियाणा सरकार ने ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट को एशिया का सबसे बड़ा एवं आधुनिक वेयरहाउस स्थापित करने के लिए 140 एकड़ जमीन आवंटित की। हरियाणा सरकार ने फ्लिपकार्ट का यह विशाल गोदाम गुरुग्राम जिले के मानेसर के पटली हाजीपुर में स्थापित करने का निर्णय लिया है। औद्योगिक एवं बुनियादी ढांचा विकास निगम ने भूमि को 3.22 करोड़ रुपए प्रति एकड़ की दर से आवंटित किया है। यहाँ जिक्र हरियाणा राज्य का हुआ है, तो आइए हरियाणा राज्य के बारे में जान लेते हैं। हरियाणा राज्य की वर्तमान राजधानी चंडीगढ़ है। हरियाणा के वर्तमान गवर्नर सत्यदेव नारायण हैं। हरियाणा के वर्तमान मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर हैं। विजयवर्धन हरियाणा राज्य के चौंतीसवें मुख्य सचिव बने हैं।
इसकी लोकसभा की 10 सीटें हैं, राज्यसभा की 5 सीटें हैं, विधानसभा की 90 सीटें हैं। हरियाणा राज्य का गठन 1 नवंबर 1966 को हुआ था। राजकीय पशु काला हिरन है, राजकीय पक्षी काला तीतर है, राजकीय पुष्प कमल है, राजकीय वृक्ष पीपल है। हरियाणा में मुख्य रूप से 8 नदियां हैं। इनमें यमुना नदी, घग्गर नदी, टांगरी नदी, मारकंडा नदी, सरस्वती नदी, साहिबी नदी, दुहान नदी, कृष्णावती नदी शामिल है। नेक्स्ट, वियतनाम देश के नए प्रधानमंत्री कौन बने? Option A Lepri Hensung, B Pham Minh Chinh, C Sipron Vick, D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है बी फाम मिन चिन। वियतनाम देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में फाम मिन चिन को नियुक्त किया गया। वहीं दूसरी ओर निवर्तमान प्रधानमंत्री गुयेन जुआन फुक को नया राष्ट्रपति नियुक्त किया गया है। फाम मिन चिन को वियतनाम की नेशनल असेंबली में 500 मतों के बाद राष्ट्रीय कांग्रेस के अंतर्गत कांग्रेस पार्टी अध्यक्ष चुना गया है। वियतनाम की राजधानी हिनोई है। वियतनाम की मुद्रा का नाम वियतनामी दोंग है। कोसोवो देश के नए राष्ट्रपति कौन बने? Option A Janez Lipsilav, B Viduno Rosmova, C Vjosa Osmani Sadhu, D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है वसोजा ओस्मानी साधु। कोसोवो देश के नए राष्ट्रपति के रूप में वसोजा ओस्मानी साधु को नियुक्त किया गया है, जिसमें उन्होंने 120 में से बयासी सांसद प्रतिनिधि वोट जीते हैं। 38 वर्षीय राजनीतिक ने कोसोवा के प्रिस्टिना विश्वविद्यालय में कानून का अध्ययन किया और अमेरिका के पीटर्सबर्ग विश्वविद्यालय से डॉक्टरेट की उपाधि भी प्राप्त की है। कोसोवा देश की वर्तमान राजधानी प्रिस्टिना है। कोसोवा देश की मुद्रा का नाम यूरो है। पीएम मोदी ने किसके द्वारा लिखित ओडिशा इतिहास पुस्तक के हिंदी संस्करण का विमोचन किया? Option A doctor Kesari Harkrishna Mahtab, B Jaishankar Rajeshwari, C Raveena Singh Yadav, D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है option A doctor Kesari Harkrishna Mahtab. लेखक डॉक्टर केसरी हरिकृष्ण मेहताब ने अपनी नई पुस्तक ओडिशा इतिहास पुस्तक के हिंदी संस्करण को लॉन्च किया। पीएम मोदी ने ओडिशा इतिहास पुस्तक के हिंदी संस्करण का विमोचन किया है। ओडिशा इतिहास पुस्तक का हिंदी संस्करण हरे कृष्णा मेहताब फाउंडेशन द्वारा किया गया है। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक पद पर किसे नियुक्त किया गया है? Option A R Agnihotri, B S Raman, C V Narayan, D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है option B S Raman. Fatima Rafiq Zakaria का निधन हुआ है। वह एक प्रसिद्ध क्या थी? ऑप्शन ए पत्रकार, बी अभिनेत्री, सी वैज्ञानिक, डी गायक।
इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पत्रकार। प्रसिद्ध पत्रकार एवं शिक्षाविद मौलाना आज़ाद एजुकेशनल ट्रस्ट के अध्यक्ष फातिमा रफ़ीक जकारिया का निधन हुआ है। फातिमा रफ़ीक जकारिया को वर्ष 2006 में शिक्षा के क्षेत्र में अहम कार्यों के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। फातिमा रफ़ीक जकारिया को वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में पत्रकारिता के लिए सरोजनी नायडू एकीकृत पुरस्कार भी मिला था। नेक्स्ट, भारत के नए राजस्व सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Option A Dheeraj Ranjan, B Tarun Bajaj, C Mahesh Vajpayee, D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी तरुण बजाज। केंद्र सरकार ने वित्त मंत्रालय के नए राजस्व सचिव के रूप में तरुण बजाज को नियुक्त किया है। वर्ष 2020 में वह आर्थिक मामलों के सचिव के रूप में नियुक्त हुए थे, जो कि 1988 बैच के हरियाणा कैडर के आईएएस अधिकारी हैं। वित्त मंत्रालय के नए राजस्व सचिव तरुण बजाज को पूर्व राजस्व सचिव अजय सेठ की जगह नियुक्त किया गया है, जो कि उन्नीस सौ सतासी बैच के कर्नाटक कैडर के आईएएस अधिकारी हैं। नेक्स्ट, गीता प्रेस के प्रमुख का निधन हुआ है, उनका नाम क्या था? Option A Praveen Ranjan, B Jagdeep Thakur, C Avinash Mehta, D Radheshyam Khemka. इसका राइट आंसर है option D Radheshyam Khemka. Gita press के अध्यक्ष राधेश्याम खेमका का निधन हुआ है। राधेश्याम खेमका ने अड़तीस सालों तक खेमका प्रेस में छपी अपनी प्रमुख कल्याण पत्रिका का संपादन किया। गीता प्रेस हिंदू धार्मिक ग्रंथों का दुनिया का सबसे बड़ा प्रकाशक है, जो कि स्नातक साहित्य को जन जन तक ले जाने के लिए जाना जाता है। उन्होंने अप्रैल वर्ष 2021 के अंक का अंतिम बार संपादन किया था। तो दोस्तों, आज की हमारी वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। अगर आपको आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।